Ssc gd का जो एग्ज़ाम था वो 20 फरवरी से शुरू होकर 7 मार्च तक अपना देख ही लिया होगा स्कोर, आपको कितने नंबर मिल रहे हैं।
तो चला।
ये आपका रैंक मित्रा है, ये आपका रैंक IQ है।
ऐसे
क्वेश्चंस थे जिनको बहुत ज़्यादा बंदों ने सॉल्व किया, तो ऐसे क्वेश्चन जिनको कम बंदों ने सॉल्व किया है। आप सबों के मन में एक क्वेश्चन हमेशा रहता है कि भैया आप ये बताइए कि मुझे नॉर्मलाइजेशन में कितने मार्क्स मिलेंगे, नॉर्मलाइजेशन में कितने मार्क्स मिलेंगे, किस शिफ्ट को कितना नंबर मिलेगा और ओवरऑल हमें कितने नंबर का फ़ायदा होगा। तो आज का वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है। बहुत सारे बच्चे हमेशा यही कमेंट करते हैं कि भैया मुझे जल्दी से बता दीजिए कि मेरा तो 8 फरवरी को है, कोई बोल रहा है 9 फरवरी को है, कोई 12 फरवरी को है, कोई 20 को है, कोई 23 को है, कोई 3 मार्च का है। तो सबका बस एक ही सवाल रहता है कि मुझे कितने मार्क्स मिलेंगे। तो देखो आपके जो भी फोर्सेस हैं सारे फोर्सेस में ढेर सारी वैकेंसीज इम्पटी है। आपके सी I S F हो या फिर आपके सी आर पी एफ हो या फिर हम बात कर लेते हैं असम राइफल की या फिर आपके बी एस एफ हो, बहुत सारे सीट खाली हैं। और आप देखना इस बार आपके सीट में बढ़ोतरी भी होगी और आप लोगों के कट ऑफ कम ही जाएंगे। तो अगर हम बात कर लें आपके Ssc gd exam की, तो आपका जो Ssc gd का जो एग्ज़ाम था वो 20 फरवरी से शुरू होकर 7 मार्च तक चला है। कब तक चला है? 7 मार्च तक। 20 फरवरी से शुरू हुआ और 7 मार्च तक चला है। और एक बार री एग्जाम भी हुआ। री एग्जाम कितने कैंडिडेट का हुआ है? तो 16,185 बंदों का री एग्जाम हुआ है और वो री एग्जाम हुआ है 30 मार्च 2024 को। कब हुआ है मेरे साथियों? 30 मार्च 2024 को, क्योंकि कुछ टेक्निकल इशू आ गए थे, इस वजह से 16,185 बंदों का री एग्ज़ाम लिया गया है। तो मेरे दोस्त आपके जो मन में सवाल है ना कि नॉर्मलाइजेशन में मुझे कितने नंबर मिलेंगे, तो देखो आप लोगों ने तो अपना देख ही लिया होगा स्कोर, आपको कितने नंबर मिल रहे हैं। ये आपका रैंक मित्रा है, ये आपका रैंक IQ है, ये दोनों ऐप जो है ये बिल्कुल ही सही दिखाता है। इस ऐप में अगर आपको प्लस ट्वेंटी मिल रहा है या प्लस पंद्रह मिल रहा है या प्लस टेन मिल रहा है, तो आपको ये मान कर चलना है कि आपको जितने भी मार्क्स मिल रहे हैं 80% ये दोनों जो है रैंक मित्रा और रैंक IQ सही दिखाते हैं, इसलिए घबराने की कोई बात नहीं है। अगर इन दोनों साइट पर या ऐप पर आपने अपना नॉर्मलाइजेशन मार्क्स चेक किया है तो आपको बिल्कुल सही डाटा दिया गया है। अब हम बात कर लें Ssc gd exam में बहुत सारों ने गूगल फॉर्म के सहायता से भी अपना काम किया है। जैसा कि आप जानते हैं आर डब्ल्यू ए वालों ने गूगल फॉर्म के सहायता से ही आपको बताया था कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। तो मेरे दोस्त, आपको जो गूगल फॉर्म की मदद से बताया गया है वो भी कहीं ना कहीं हद तक सही है, लेकिन इसमें एक मिस्टेक है कि इसमें क्या है कि बंदा इंडिविजुअल अपना डाटा देता है। क्या देता है? इंडिविजुअल डाटा देता है। इसलिए अगर हम गूगल फॉर्म की बात करें तो ये 110% सही नहीं है, ये 60 से 70% तक ही गूगल फॉर्म सक्सेस है। अब आपके मन में हमेशा यही सवाल चल रहा है कि भैया जल्दी से बताइए, हमारा तो 8 फरवरी के दिन एग्ज़ाम हुआ, 9 फरवरी के दिन एग्ज़ाम हुआ, कोई बोल रहा है 23 फरवरी को, कोई बोल रहा है 3 मार्च को, तो हमारे मार्क्स बढ़ेंगे कितने, फाइनली आप ये बता दीजिए। तो Ssc gd का जो एग्ज़ाम है, जो आपको नॉर्मलाइजेशन में मार्क्स दिए जाते हैं वो दो चीज़ों पर दिया जाता है कि आपके जो एग्ज़ाम हुए वो हार्ड शिफ्ट में था या फिर आपका एग्ज़ाम मीडियम शिफ्ट में था। अगर आपका एग्ज़ाम हार्ड शिफ्ट के दिन हुआ तो नॉर्मलाइजेशन में आपको थोड़ा ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे, वहीं अगर मीडियम शिफ्ट में हुआ तो आपको नॉर्मलाइजेशन में थोड़े कम मार्क्स मिलेंगे। उसके बाद ये भी कहीं ना कहीं मायने रखता है मेरे दोस्त कि वो जिस दिन आपका एग्ज़ाम हुआ था, जिस दिन आपका एग्ज़ाम हुआ था उस दिन ढेरे सारे ऐसे क्वेश्चंस थे, कुछ ऐसे क्वेश्चंस थे जिसे कुछ ही बंदों ने सॉल्व किया और कुछ ऐसे क्वेश्चंस थे जिनको बहुत ज़्यादा बंदों ने सॉल्व किया। तो ऐसे क्वेश्चन जिनको कम बंदों ने सॉल्व किया है, एवरेज कम बंदों ने टच किया है, तो नॉर्मलाइजेशन के समय उसे थोड़ा ज़्यादा मार्क्स दिया जाता है। इसलिए आप कभी-कभी देखोगे कि नॉर्मलाइजेशन में किसी को प्लस टेन मिल गया है और किसी को प्लस फिफ्टीन मिल गया है और किसी किसी को प्लस ट्वेंटी भी मिल जाता है। कुछ रीजन्स होते हैं नॉर्मलाइजेशन सिस्टम के जो आपको बताती है कि आपके कितने ज़्यादा मार्क्स बढ़ेंगे। लेकिन मेन जो सबसे मेन जो टॉपिक होता है वो आता आपका हार्ड शिफ्ट है और मीडियम शिफ्ट है। मतलब आपके जो एग्ज़ाम हुए वो हार्ड शिफ्ट में थे या मीडियम शिफ्ट में थे। देखो ये जो नॉर्मलाइजेशन सिस्टम शुरू हुआ ना, ये मेन रूप से जब 2018 में हम लोगों की वैकेंसी आई थी, पहली दफ़ा हम लोगों ने ऑनलाइन एग्ज़ाम दिया था, उसी समय से नॉर्मलाइजेशन सिस्टम शुरू हुआ है। और अगर हम बात कर लें 2018 की, तो 2018 में हम लोगों को ज़्यादा नहीं, प्लस फोर या plus five, maximum plus seven marks ही मिले थे। लेकिन अगर हम बात कर लें आपके 2022 की, तो 2022 में प्लस टेन से लेकर प्लस सत्रह मार्क्स तक मिले हैं। तो मेरे दोस्त, अगर आप बोलोगे कि भैया आप मुझे 100% बता दो कि किस शिफ्ट में कितना मार्क्स मिला, 5 फरवरी को या 5 मार्च को या 8 फरवरी को या 23 फरवरी को कितना मार्क्स मिलेगा। तो मेरे दोस्त आपको 100% कोई नहीं बता सकता है, मैं आपसे झूठ नहीं बोलूँगा। लेकिन हाँ, इतना तय है कि इस बार जो आपका होगा 2024 में जो आपके नॉर्मलाइजेशन मार्क्स मिलेंगे, तो इसमें मान कर चलो आपको एवरेज प्लस एट मार्क्स सबको मिलेगा, प्लस एट मार्क्स सबको मिलेगा। और आप देख लेना किसी किसी को प्लस पंद्रह से लेकर प्लस बीस तक भी मार्क्स मिलने वाले हैं। अब अगर आप डेफिनेटली बोलोगे कि भैया मुझे आप जो है शिफ्ट वाइज बता दीजिए, तो देखिए शिफ्ट वाइज आपको भी पता है कि ये बताना थोड़ा मुश्किल है, शिफ्ट वाइज बताना मुश्किल है क्योंकि इसके लिए बहुत सारा डाटा चाहिए। लेकिन आप मान कर चलो कि आपको प्लस टेन से लेकर प्लस ट्वेंटी मार्क्स तक मिलने वाले हैं, क्योंकि इस बार जो Ssc gd conduct exam करवाया जा रहा है, जो 2024 में जो आपके रिजल्ट आएंगे, एक बात ये मान कर चलो कि इस बार आपको नॉर्मलाइजेशन में ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे, ये तय है। क्योंकि हर फोर्सेस में कहीं ना कहीं सीट खाली है, हर फोर्सेस में ज़्यादा से ज़्यादा बंदों की ज़रूरत है। तो मेरे दोस्त अपने मन में कोई भी सवाल नहीं रखना है, अगर सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। मेरे से अगर आप इंस्टा पर डायरेक्ट बात करना चाहते हो तो मेरा Instagram I'd है zero km1. यहाँ पर आप मेरे को डीएम करो, मैं आपके हर डीएम का रिप्लाई दूंगा। तो मिलते हैं आपसे बहुत ही जल्दी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राधे राधे। और आपका जो ये जो डिस्प्ले पर देख रहे हो ना, वर्दी लेने का सपना, ईश्वर से दुआ है इस बार पूरा हो जाए।